प्रियंका के लिए कांग्रेस का प्लान, बस अब होगा ऐलान। प्रियंका को कांग्रेस की ओर से मिला इशारा, प्रियंका ने भी कांग्रेस को किया इशारा, मिलने वाली है प्रियंका को बड़ी भूमिका। ना स्वीकार ना इनकार, सोनिया गांधी की जगह रायबरेली से प्रियंका गांधी का चुनाव लड़ना तय, समझिए इशारा। अब तक कहा जा रहा था कि कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी एक्टिव politics में नहीं आएंगी। प्रियंका ने भी कह दिया था वो प्रचार तो करेंगी लेकिन चुनाव में हिस्सा नहीं लेंगी। लेकिन अब लगता है मौजूदा राजनीति को देखकर प्रियंका गांधी के मूड में बदलाव आया, अब उनका मन बदल रहा है। प्रियंका ने इशारा कर दिया है, साफ साफ संदेश दे दिया है कि आने वाले दिनों में वो सक्रिय राजनीति में एंट्री कर लेंगी। इसकी बड़ी वजह सामने आई है, जिसमें कांग्रेस के लिए एक तरफ खुशी वाली बात है तो दूसरी तरफ गम है, झटके सरीखा है, क्योंकि बात ही कुछ ऐसी है। लोकसभा चुनाव को लेकर ऐसी स्थिति यूपी कांग्रेस में बन रही है। कांग्रेस में जहां खुशी का माहौल है, वहीं एक अलग ही तरह की उदासी है, क्योंकि बात ही ऐसी है। दरअसल यूपी में लोकसभा चुनाव को लेकर पार्टियों की सियासी बिसात सजने लगी है। माना जा रहा है कि मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ समेत 5 राज्यों के चुनाव के बाद लोकसभा की रणभेरी का नाद तेज हो जाएगा। कांग्रेस पार्टी एमपी, राजस्थान और छत्तीसगढ़ तीनों ही राज्य में सरकार बनाने का दावा कर रही है। इसके साथ ही पार्टी अपने आप को यूपी में भी मजबूत करने के काम में जी जान से जुट गई है। हालांकि ये अभी तय नहीं है कि वायनाड से सांसद बने राहुल गांधी इस बार अमेठी से लोकसभा चुनाव लड़ने जा रहे हैं या नहीं। इस बीच एक और चर्चा ने जोर पकड़ लिया है कि प्रियंका गांधी वाड्रा लोकसभा चुनाव में पहली बार ताल ठोकेंगी। अगर वो चुनाव लड़ती हैं तो किस सीट से चुनाव लड़ेंगी? क्या वो रायबरेली सीट से कांग्रेस की उम्मीदवार हो सकती हैं, जिस पर उनकी मां सोनिया गांधी चुनाव लड़ती हैं? रायबरेली लोकसभा सीट यूपी में एकमात्र ऐसी सीट थी जिस पर कांग्रेस ने 2019 के चुनाव में जीत हासिल की थी। अमेठी की लोकसभा सीट पर राहुल गांधी भी चुनाव हार गए थे। बताया जा रहा है कि लगातार खराब सेहत की वजह से सोनिया गांधी इस बार चुनाव लड़ने से परहेज कर सकती हैं। ऐसे में उनकी सीट पर उनकी बेटी और कांग्रेस की महासचिव प्रियंका गांधी को चुनाव लड़वाया जा सकता है। इसे सिर्फ एक कयास माना जा रहा था, लेकिन हाल ही में एक टीवी इंटरव्यू में प्रियंका गांधी ने ऐसा इशारा किया है कि यह बात कंफर्म होती नजर आ रही है। प्रियंका गांधी से पूछा गया था कि क्या वो आने वाले लोकसभा चुनाव में ताल ठोकेंगी। उन्होंने इस सवाल को यह कहकर टाल दिया कि अभी लोकसभा चुनाव बहुत दूर है। फिर उनसे पूछा गया कि क्या वो रायबरेली से लोकसभा चुनाव लड़ने जा रही हैं। इस सवाल से प्रियंका गांधी ने ना तो इनकार किया और ना ही इस पर अपनी सहमति दी। प्रियंका ने कहा, आप तब देखेंगे कि मैं क्या करूंगी। प्रियंका गांधी ने रायबरेली से अपने चुनाव लड़ने पर मोहर तो नहीं लगाई है, लेकिन इनकार ना करके इस चर्चा को बल दे दिया है कि उनकी उम्मीदवारी पर पार्टी के भीतर विचार चल रहा है। हालांकि सिर्फ रायबरेली से ही प्रियंका गांधी की उम्मीदवारी के चर्चे नहीं हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ वाराणसी से भी उनके चुनाव लड़ने की बात सामने आई थी। पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष अजय राय ने इसे लेकर कहा था कि वो चाहते हैं कि उन्होंने प्रस्ताव भी भेजा है कि प्रियंका गांधी वाराणसी से चुनाव लड़े। वो यहां से चुनाव लड़ेंगी तो कांग्रेस की जीत तय है। तो साफ है कि प्रियंका गांधी उसी शर्त पर चुनाव लड़ेंगी जब सोनिया गांधी चुनाव नहीं लड़ेंगी। सोनिया गांधी के चुनाव न लड़ने की स्थिति में ही प्रियंका गांधी चुनावी मैदान में आएंगी, रायबरेली से चुनाव लड़ेंगी। अब इसके आसार दिखने भी लगे हैं।
ऐसा दावा किया जा रहा है कि सोनिया गांधी इस बार रायबरेली से चुनाव नहीं लड़ेंगी। मसला सेहत का है, इसलिए सोनिया राजनीति से दूरी बनाकर रखेंगी। अब अगर प्रियंका गांधी रायबरेली से लोकसभा चुनाव लड़ेंगी तो इसके क्या प्रभाव पड़ सकते हैं, कितना असर होगा यूपी की 80 लोकसभा सीटों पर, कांग्रेस जमीन पर कितनी मजबूत होगी, तो क्या माना जाए? यूपी कांग्रेस अध्यक्ष अजय राय की ओर से सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव पर ताबड़तोड़ वार इसी वजह से हो रहा है कि उन्हें लग रहा है कि प्रियंका गांधी रायबरेली से चुनाव लड़ेंगी तो कांग्रेस की सीटों में इजाफा होगा।